मेरा नाम शर्शी सिंग है और मैं डॉक्टर राम अनुह लोया इंस्टिट लखनव। मैं कारिरत हूँ और मैं समय डूटी पर हूँ यह हमारा वार्ड है अभी-अभी मेरी एक स्टाफ नर्स हैं उन्होंने फोन किया और वताया कि हमारे भी वही इसती है कि नर्सेज के लिए कोई स्विधा नहीं है इवन एन 95 मास्क तक नहीं है प्लेन मास्क एक मिलता है और गलफ्स है उसी से हम पेशेंट को हैंडल कर रहे हैं मेरा सबसे यह कहना है कि यह समस्या पूरे उत्तर प्रदेश में है सामान नहीं है नर्सेज के पास और उनसे कहा जाता है कि ऐसे मरीज जो स्वाइन फ्लू और कोरोना के पेशेंट हैं सस्पेक्टेड उनको हैंडल कीजिए पत्रकार बंदों से और जनता से देश की जनता से मेरा सवाल है कि हमें बेसिक चीजें प्रवाइट क्यों ने की जा रही हैं और मना किया जा रहा है कि बोलिए मत यह क्या तरीका है देंगे और एक प्लेन मास्क देंगे हम क्यों चुए हम क्यों चुए भाई रिस्क है सब जान रहें रिस्क है हम क्यों चुए क्या यह देश इतना गरीब हो गया है कि हमें पीपी किट नहीं मिल सकती सबसे पहले जरूरी चीज़ें होनी चाहिए तो हमें क्यों नहीं मिल सकती बताइए हमें प्रोटेक्शन की किट नहीं मिलेगी क्योंकि मैं कर्मचारी निता हूँ मेरा दाये तो बनता है मैं राज कर्मचारी सायूफ परिश्ट की प्रदेश महामंत्री हूँ मेरा हर कर्मचारी के लिए दाये तो बनता है कि मैं इसकी सुरच्चा के बारे में सोचू और हमसे पहले तो सरकार को सोच रहे हूँ सरकारी कर्मचारी है सबसे पहले तो उन्होंने ये देखिए कि नोकरियों को क्या टके टके पर कर दिया है कि 10,000, 7,000, 15,000 नर्से से काम करा रहे है मैडम क्या बताओं पेंशन दे नहीं रहे है नोकरी सीक्योर नहीं ठेके पर नोकरियां है और इसके बाद आप सामान भी नहीं देंगे और अदीश्य धमकी दे रहे हैं कि तुम्हें निकाल दूँगा निक्ति तुम ऐसे ही काम करो वो बजट कहा जा रहा है मैं जानना चाहती हूँ कि यो पत्रकार बंदू वास्तों में अपना कार्य करें हर अस्प्ताल से पूछा जाएगी कितना बजट मिला और क्या-क्या सामान वास्त वह खरिदा गया कर ने खरिदा गया क्योंकि नर्ष right को तो नहीं मिला तो किसको मिला मैं इसलिए इस तरह बात कर रही हूं क्योंकि आज हमारी जान जोखिम में है तो ऐसी भी का बात देता ऐसी भी का इतिक्स तब आप की सिंसेर्टी हमारे लिए कुछ नहीं है आप के अंदर इतना भी संबेदन शील्ड सभाव नहीं है कि आप हमें प्रोटेक्शन किट तो दे सकें तो हम अपनी नर्सेश को और कर्मचारी को कैसे कह सकते हैं कि तुम जाओ और मौत के मुँ में समा जाओ मेरा नयतिक दाई तो यह गवारा नहीं करता कि मैं कहूँ कि जाओ काम करो तो कृपया मानिस्वास मंत्री जी हमें पता है कि आप कुरंटाइन उसमें हैं क्योंकि वो जो कांड हुआ था बॉम्बे से आई थी यहां पर बेबी डॉल में सोने दी उन्होंने बहुत बहुतों को चलता कर दिया कि जाओ कृरोना के सरण में जाओ तो उसका भी हम लोग हमेज़ भुगते तो भुगतेंगे करते हैं नौकरी प्रोटेक्शन किट तो दीजिए उसके बिना मैं इसलिए कह रही हूँ कि 24 घंटे तक हम लोगों को संसादन नहीं मिलेंगे तो हम लोग काम नहीं कर पाएंगे न हमारे करमचारी कर पाएंगे और न हम कर पाएंगे क्योंकि आप देखिए न टीवी में टीवी में जो घंटे शंग घड़ियाल बज रहे हैं और अभी अभी ये भी फोन हमारे पास आया कि दीदी हमारा तो कही नामों निशान ही नहीं है कि कोई नर्सुस ने भी कुछ किया या करमचारी ने भी कुछ किया भारत की डॉक्टर देखिव यह कर रहे हैं लेकिन आप प्रैक्टिकर ही देखिए न कि वर्तमान समय में कितनी डॉक्टर अस्ताल में बैठे विया हैं देखिए आप और कितनी नर्स कोई नर्स होगी तो उसे मिलना चाहिए संसाधन डॉक् पास हैं ये किट हैं उनके पास फारमेशसिक के पास भी है लैप आइकनीशन के पास हैं ह। कुछ हमारे लिए क्वेजिट के र pense के फी डिया जाएं हम सफाई के सामान दिया जाएं तुछ हम काम कर पाएंगे, मैं एक करमचारी नेता हो नेता होने के कारण आप से रिक्वेस्ट करने हूं कि देखिए, आप लोग हमारा सार दीजिए, कि हमें संसादन दीजिए, और मैंने ही, सब के साथ मैंने भी आवाज उठाई थी, जब चायना में मसला हुआ था, कि सर, आप इसे कंट कुम्मेले में आप करोन उपै की करोन लोग का मैनेजमेंट रहता है, आप अस्पिताल रहते हैं, सब चीज रहती हैं, कुम्मेले का मैनेजमेंट जैसे करते हैं, वैसे हर एरपोर्ट पर एक 50 बेट का हॉस्पिटल खोल देते वहाँ पर जितने लोग आते उनको 15-15 दिन के लिए कॉरेंटाइन कर देते आप उसके बाद जब निगेटिव होता तो वहाँ से निकालते तो पूरे देश में आज जो इंसान जूज रहा है इस समस्या से आप बताईए भाईयों बहेनों कि समा गया है उसका कोई खामियाजा देशकता है जो सब डरे हुए है आपको क्या हाका किसे को डरा नहीं का है रहा मेरी जानना चली जाए सारे देश के नागरी छट पटा रहे हैं कि कैसे बचे करकि चीज़ा हवा में है और वो तुरंट पता भी नहीं लगेंगी यह डर हमने तो नहीं दिया हमने नहीं दिया जिसने दिया है वह भूग तक अभी नहीं वह छुप जाए गए जो उनको रोक सकते थे जितने भी लोग थे वह नहीं भूगतेंगे हम डॉक्टर नर्सेज भूगतेंगे हमारे करमशारी भूगतेंगे हमार अपने एरपोर्ट को सील कर देते आज ये हाल ना होता ये गलत हो रहा है और ट्रीटमेंट करने वालों का ये हाल आप कर देंगे हम भी बिमार पड़ गया तो आपका इलाज कौन करेगा तो प्लीज मैं तो कही रही हूँ आप भी कहिए सिस्टम से कि वो हॉस्पिटल में साम सामान बहुत जादा मात्रा में दे ये बाड़ वाला कार्यक्रम अब नहीं चलेगा आप सुन लिजिए मुझे सब पता है कि बाड़ में सामान कितना इस्तेमाल होता कितना खा लिया जाता है ये नहीं चलेगा आप हमें दीजिए सामान चाहे जहां से दीजिए वरना हम काम नहीं करेंगे, हमारे भी फैमिली और बच्चे हैं, कसम हमने ली है हम उनको क्यों मारें हम प्रपावित होंगे तो उन तक भी ये चीज़ें पहुँचेंगी हमें कोई हक नहीं है कि हम जन सेवा करने के लिए अपने परिवार को मौत के मुँ में डाल दे ओपेन हैंड से काम नहीं करेंगे ओपेन हैंड मिन्स की बिना पीपी के काम नहीं करेंगे, नहीं करेंगे कोड बन सचीवाने बन ओफिसेज बन, डिपार्टमेंट के डिपार्टमेंट बन सिर्फ अस्टाल खुला है सब को पता है कि बीमारी लग जाएगी एयर में है सिर्फ अस्टाल खुला है तो जो काम कर रहा है यह जान के काम कर रहा है कि मौत के मुँँ में जाना हुआ उसको किट भी नहीं दोगे यह कुतनी डिस्कॉस्टिंग है ये अमानवी है ये अमानवी है और फिर आप कहोगे की नहीं किसे से मत कहो ये गलत है हमारी नर्सेस को हमारे करमजारी को सब को दीजिये करमजारी गरीब है जीने का हक गरीब और अमीर सब का बराबर है किट सब के लिए मिलने चाहिए सब के लिए मिलने चाहिए और ये CSC, PSC में तो एकदम miserable condition की gloves तक नहीं है और नर्सल से कहते हैं टेंड करो दूर खड़े रहते हैं जाओ सुभी लगाओ, काम करो करेंगी सामान तो दो बिना सामान की क्यों चुएंगी प्लीज मानवता मत खोईए हम आपके साथ हैं हम चाहते हैं कि ये जो लंबे समय तक पक्रिया चलेगी हम इसको समारने में सच्चम हो वो सच्चम कैसे हो हमें सामान तो देंगे, आप संसादन रुपलब्द कराईए और मेरा आप से यही निवेदन है हमारी नर्सेज बहुत कपेबल हैं बहुत डिवेटेड हैं बहुत ज़्यादा चमता रखते हैं काम करने की 10-10 गंटे, 12-12 गंटे वो खड़ी रगर काम करने वाली नर्सेज हैं तो क्रिपया आप उनको संसाधन तो उपलब्द कराईए हम इंकार नहीं कर रहे हैं लेकिन सबसे पहले हम अपने सुरच्छा करेंगे इसके बाद ही तो काम करेंगे इसके हमने ओथ ली है सर्फ प्रोडुशन पहले करेंगे फिर मरीज को बचाएंगे सिंपल सा मामला है धन्यवाद सब भी देशवासियों को नमस्कार करती हूँ और सब के खुशाली के लिए प्रास्परिटी के लिए और इस समस्या से निपटने के लिए उसमें उन्नों को शक्ती मिले इसकी प्रात्ना करती हूँ और सब कुछ अच्छा होगा लेकिन कृप्या हमें नाम मत दो हमें फिर देखे मैं कह रही हूँ नाम मत दो लेकिन कम से कम सामान तो देदो अगर आपको लगता है पत्रकार बंदों से मैं खास तोर से कह रही है जोनोंने टीवी में चैनल में खबरे चलाई है पत्रकार बंदू महोदे आपको लगता है कि नर्सेज का कोई वैलिव नहीं है इस चीजों को मैनेजमेंट करने में हमें बाहर कर दो फ्रेम से हमें भी हाई कोड की तरह सची वाले की तरह ऑफिस की तरह हमारे पास चुट्टिया हैं हमें हमारी प्लीज प्लीज दो और जितने भी लोग हैं जिनको आप समझ रहे हैं कि इनका योगदान है उनसे करा लो काम शंकनी घंटे-घडियाल बजवाओ मैं भी बजाओंगी घंटा-घडियाल घर में बैठकर आपसे ज़्यादा तेज बजा दूँगी हमें छुट्टी दे दो हमारे सारी नर्से है यह लीव पे है करें हमें हमारे चुट्टी दे दो नां भी नहीं है कि योगदान युगान दॉक्तर है युगदान अधरवाइस दूसरे लोगों का है हमारा दूसमें किसी प्रतेटर्कार नाम भी नहीं लिए तो हमें नाम मत दिजिए, मत लीजिए हमारा नाम, चुत्ती दे दो, तो जो हर काउंटर पे नर्स बैठी है न, कम्स कंपने घर में जाके बैठी दो, सबी कर्म सारी के तरह हम भी बेट जाएंगे पिर जो काम कर रहे हैं जो समझे जा रहे हैं कि हाँ बहुत काबल हैं वो समाल ले इपनी सारी सुभ्यवस्ता नखिट दोगे बहुजन समाल से जोड़ी हर खबर जानने के लिए सबस्काइब करें दशोद्र और बेल आइकन दबाना ना भूलें